दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PK EDUCATOR में। दोस्तों scholarship को लेकर बड़ी खबर इस वीडियो में आपको देने वाला हूं मैं। यूपी बोर्ड के जो छात्र हैं उनमें तीन लाख सत्तावन हज़ार छात्र scholarship पाने की योग्य हैं, लेकिन सरकार ने कहा है कि केवल ग्यारह हज़ार चालीस छात्रों को ही scholarship मिलेगी। तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी संख्या में कम छात्रों को scholarship मिलने वाली है। साढ़े तीन लाख सत्तावन हज़ार छात्रों में केवल ग्यारह हज़ार चालीस छात्रों को मिलेगी। तो दोस्तों क्या है पूरी डिटेल, ये जानने के लिए आप वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा, वीडियो को बिना स्किप किए हुए। और उससे पहले एक गुजारिश है कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो PK EDUCATOR चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें हमारी सारी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पाने के लिए और साथ ही scholarship की पल पल की अपडेट पाने के लिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों scholarship की अपडेट के लिए सबसे पहले आपको अपना गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है सरकारी जॉब डॉट सी ओ, जैसा कि आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। और ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, आप वहाँ से भी website में visit कर पाएंगे। तो कुछ इस तरह से आपके सामने सरकारी जॉब डॉट सी ओ की website ओपन हो जाएगी और यहाँ पर यूपी scholarship से रिलेटेड हर अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाता है। यहाँ पर ऐड आएगा, इसको कट कर दें। तो इस तरह से यूपी scholarship online form 2020-21 का पेज आपके सामने हो जाए, ओपन हो जाएगा। सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाती है। ये देखिए यहाँ पर ये इसी खबर की हम बात कर रहे थे कि यूपी बोर्ड के तीन लाख सत्तावन हज़ार छः लाख छात्र scholarship के योग्य, लेकिन ग्यारह हज़ार चार सौ साठ को ही मिलेगी। तो क्या है पूरी खबर, देखिए इस website पर आकर आपको सारी न्यूज़ और सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो आप इस website पर नियमित रूप से visit करते रहिए। तो पूरी न्यूज़ चलिए जानते हैं। देखिए यूपी बोर्ड के तीन लाख सत्तावन हज़ार छात्र scholarship के योग्य, लेकिन ग्यारह हज़ार चार सौ साठ को ही मिलेगी। तो पूरी खबर चलिए बात करते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय की सालाना दस हज़ार छात्रवृत्ति के लिए यूपी बोर्ड के पैंतीस लाख सॉरी तीन लाख सत्तावन हज़ार चार सौ उनतीस छात्र छात्राएँ योग्य हैं। तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी केंद्र सरकार एचआरडी मिनिस्ट्री की तरफ से जो scholarship दी जाती है दस हज़ार रुपये मेधावी छात्रों को, तो चूंकि 2020 इंटरमीडिएट परीक्षा में 80 परसेंटाइल से पास करने वाले ग्यारह हज़ार चार सौ साठ मेधावियों को ही छात्रवृत्ति मिलेगी, इसलिए समझदारी इसी में है कि जल्द से जल्द आवेदन की सारी ऑनलाइन आवेदन की सारी औपचारिकताएं पूरी कर लें। तो 2020 इंटरमीडिएट परीक्षा में जिन स्टूडेंट्स के अस्सी परसेंट एट्टी परसेंटाइल मार्क्स हैं उनको ग्यारह हज़ार चार सौ साठ विद्यार्थी हैं, तो उनको scholarship मिलेगी। तो वो जल्द से जल्द अपना ऑनलाइन आवेदन करके सारी औपचारिकता पूरी कर लें। बोर्ड की ओर से निर्धारित कट ऑफ के अनुसार विज्ञान, वाणिज्य व कला वर्ग में क्रमशः तीन सौ चौंतीस, यानी विज्ञान में तीन सौ चौंतीस, वाणिज्य में तीन सौ तेरह और कला वर्ग में तीन सौ चार अंक पाने वाले ऐसे अभ्यर्थी इस छात्रवृत्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने उच्च शिक्षा के लिए नियमित पाठ्यक्रम में दाखिला लिया हो, यानी कि अगली उच्च शिक्षा में उन्होंने एडमिशन ले लिया हो। और जो कट ऑफ है वो विज्ञान के लिए तीन सौ चौंतीस है, वाणिज्य के लिए तीन सौ तेरह है और कला वर्ग के लिए तीन सौ चार है। शर्त यह है कि उनकी सालाना पारिवारिक आय आठ लाख रुपए से कम हो। विज्ञान वर्ग में तीन सौ चौंतीस या अधिक अंक पाने वाले मेधावियों की संख्या दो लाख ग्यारह हज़ार छः सौ ग्यारह, वाणिज्य वर्ग में तीन सौ तेरह या अधिक नंबर पाने वालों की संख्या बारह हज़ार तीन सौ तीस, जबकि कला वर्ग में तीन सौ चार या इससे अधिक नंबर पाने वाले एक लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ अट्ठासी मेधावियों को हासिल हुए हैं। ये छात्र ही एम एच आर डी की website W W dot scholarships dot G O V dot in पर आवेदन कर सकते हैं। विज्ञान, वाणिज्य व मानविकी वर्ग में क्रमशः तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात से छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी खबर थी। और अगर आप चाहते हैं कि फॉर्म कैसे फिल करें, अगर आप जानना चाहते हैं इसके फॉर्म कैसे फिल करें, वीडियो इस पर चाहते हैं तो कमेंट्स ज़रूर करिएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।